Welcome to Vishal Jihuli. आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे statement and proof of Pringsheim's theorem. Pringsheim's theorem क्या होता है, उसका स्टेटमेंट क्या होता है और उसको हम लोग प्रूफ कैसे करते हैं, ये सब हम लोग आज की इस वीडियो में समझने वाले हैं। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक अच्छा क्वेश्चन कराऊंगा जो कि आपके यूनिवर्सिटी में डायरेक्टली पूछा जाता है। ये क्वेश्चन भी आपको यूनिवर्सिटी में पूछा जाएगा, स्टेटमेंट इसका और प्रूफ। तो ध्यान से पढ़िएगा, ध्यान से समझिएगा। बाकी अगर आपको पूरा का पूरा Infinite series एक अच्छे तरीके से पढ़ना है, आपको ये अंदर से फील आएगा पढ़ने के बाद कि मैं कहीं पे रुपया दे के पढ़ रहा हूँ। हालांकि यहाँ पे मैं आपसे रुपया नहीं ले रहा हूँ, एक भी रुपया नहीं ले रहा हूँ, फिर भी आपको फील अंदर से आएगा अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे तो। आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दिया होगा प्लेलिस्ट का, प्लेलिस्ट से आपको लाइन बाय लाइन जैसे वीडियो अरेंज है ना वैसे ही पढ़ना है। होता क्या है कि बच्चा आता है, ठीक है, आता है, उसको पता रहता है कि अरे यूट्यूब पे तो कोई, क्योंकि यूट्यूब तो आजकल बकवास हो गया, ठीक है, सच में यूट्यूब आजकल बकवास हो गया, कोई नहीं कंटेंट डालता है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि प्लेलिस्ट में जब आप जाइएगा ना तो आपको एक एक वीडियो, हो सकता है एक दो वीडियो तीन वीडियो तक आपको थोड़ा सा कम समझ में आए, हो सकता है आपको लगे कि अरे फालतू का है ये सब हमको आता है, लेकिन अगर आप शुरू से पढ़ेंगे ना तो आपको खुद पता चलेगा कि आपको शायद कोई रुपया लेके इतना अच्छा से नहीं पढ़ाएगा जितना मैंने अच्छा से, जितना मैंने मेहनत यहाँ पे किया है। चलिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे इसका स्टेटमेंट, उसके बाद हम लोग प्रूफ देखेंगे। स्टेटमेंट दिया हुआ है summation of U N is a convergent series of positive terms. मान लीजिए समेशन ऑफ you N क्या है, एक हमारा कन्वर्जेंट सीरीज है पॉजिटिव टर्म्स का, मतलब इसका कोई भी टर्म निगेटिव नहीं है। And sequence U N is monotonic decreasing, और जो हमारा सीक्वेंस क्या है यू एन, वो मोनोटोनिक डिक्रीजिंग है। मोनोटोनिक डिक्रीजिंग करने का मतलब लगातार घट रहा है, जैसे सेवन है, फिर सिक्स है, फिर फाइव है, फोर है, थ्री है, टू है, वन है, इसको मोनोटोनिक डिक्रीजिंग कहा जाता है। मतलब लगातार जैसे हम आगे बढ़ेंगे अगला वाला टर्म उससे भी छोटा, उससे भी छोटा होते जाएगा। तो हमें प्रूफ क्या करना है, n into U N tends to zero as n tends to infinity. ये हमारा पूरा स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट में हमें क्या लिखा हुआ है, हमें अगर कुछ ऐसा कंडीशन फॉलो होता है तो हमें प्रूफ करना है कि n into you N का वैल्यू जो आएगा वो जीरो की तरफ टेंड करेगा, जो हमारा एन इन्फिनिटी की तरफ टेंड करेगा। देखिए यहाँ पे हम लोग जो इसका प्रूफ करेंगे उसको दो स्टेज में डिवाइड किया हुआ है मैंने। दो स्टेज कहने का मतलब यहाँ पे n into you N का वैल्यू जीरो हमें प्रूफ करना है, लेकिन यहाँ पे एन का वैल्यू ना इवन दिया हुआ है ना ऑड दिया हुआ है। तो हम लोग जो इसको प्रूफ करेंगे पहले इवन के लिए करेंगे, उसके बाद ऑड के लिए। कैसे, देखिए सबसे पहले हम इसका प्रूफ लिखते हैं एज गिवन, जैसा कि हमें दिया हुआ है infinite series summation of U N is convergent. हमें दिया हुआ है कि जो हमारा सीरीज है वो कन्वर्जेंट है। स्टेटमेंट में ही यहाँ पे लिखा हुआ है कि कन्वर्जेंट सीरीज है ऑफ पॉजिटिव टर्म्स। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पॉजिटिव टर्म्स का कन्वर्जेंट सीरीज है।
Also it is given that, हमें ये चीज़ भी दिया हुआ है कि यू एन क्या है, एक मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग सीक्वेंस, यानी कि हमें ये चीज़ भी दिया हुआ है कि यू एन हमारा एक मोनोटोनिक डिक्रीजिंग सीक्वेंस है। मोनोटोनिक डिक्रीजिंग करने का मतलब कि सिक्स आएगा फिर फाइव फिर फोर, जैसे सिक्स आएगा फिर फाइव फिर फोर फिर थ्री टू वन ऐसे करके आएगा। मतलब हम यहाँ पे कहें कि अगर कोई भी सीरीज है, जैसे यहाँ पे U one U two U three ऐसे करके U N plus one U N plus one ऐसे करके यू एन प्लस एन आएगा। तो यहाँ पे देखिए कैसे है, तो हमारा जो पहला टर्म है वो बड़ा है और अगला टर्म छोटा है, तो हम कह सकते हैं कि यू एन प्लस वन क्या है हमारा बड़ा है यू एन प्लस एन से, ऐसे हम लोग कह सकते हैं ना। तो वह उसी चीज़ को देखिए, उसी चीज़ को मैंने यहाँ पे थोड़ा सा इलेबोरेट करके लिखा हुआ है कि जो हमारा यहाँ पे टर्म है ना, ये यू एन प्लस वन वो या तो बड़ा होगा या फिर बराबर होगा you to N से। वैसे ही यू एन प्लस टू होगा, अच्छा you to N का मतलब होता है U N plus one N ही होता है। फिर वैसे ही you to N plus two जो होगा वो भी you to N से बड़ा होगा। और वैसे ही हम लोग अगर आगे देखें तो हमारा you to N का वैल्यू होगा या तो बराबर होगा या फिर बड़ा होगा you to N से। अगर हम लोग इस सबको ऐड कर दें, यहाँ से लेके यहाँ तक इस सबको ऐड कर दे, देखिए इस साइड में, इस साइड में U N plus one, U N plus two, U N plus three ऐसे करके you to N तक आएगा, U N plus one, U N plus two, U two N तक आएगा। और ये किसके बराबर होगा, या तो बड़ा होगा या फिर बराबर होगा किसके, तो देखिए U two N, U two N, U two N कितना बार है, एन बार। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे N into U two N, इससे क्या है, या तो बड़ा होगा या फिर बराबर होगा। अब देखिए एक चीज़ आपने पढ़ा हुआ था, मैंने आपको बताया था पिछले लास्ट के या फिर तीन चार वीडियो पहले मैंने आपको बताया था कि अगर कोई भी सीरीज है, जैसे ये पूरा का पूरा सीरीज है और ये किसी खास नंबर से बड़ा है, तो ये क्या हो जाएगा, डाइवर्जेंट हो जाएगा। यानी कि U N plus one, U N plus two से लेके यू एन प्लस एन तक का जो सीरीज है वो हमारा डाइवर्जेंट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक हो गया। तो हम लोग यहाँ पे क्या कहेंगे, सबसे पहले ये चीज़ तो हमने यहाँ पे देखा कि ये हमारा वैल्यू इसके बड़ा है, इसको हम लोग चलिए इक्वेशन नंबर वन हम लोग मान ले रहे हैं। फिर हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे देख रहे हैं हमें दिया हुआ था समेशन ऑफ यू एन क्या है, कन्वर्जेंट सीरीज है। आप कहेंगे कहाँ पे दिया हुआ था, तो देखिए यहाँ पे हमें दिया हुआ था कि समेशन ऑफ यू एन क्या है, ये कन्वर्जेंट सीरीज है पॉजिटिव टर्म्स का। तो ये चीज़ हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि हमें क्या दिया हुआ था कि समेशन ऑफ यू एन हमारा कन्वर्जेंट सीरीज है और कन्वर्जेंट सीरीज है तो कोची सीक्वेंस से हम लोग यहाँ पे पता कर लेंगे। Cauchy general principle of convergence क्या कहता है कि S N plus N minus S N को जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये क्या आएगा, इसका जो वैल्यू आएगा वो less than equal to epsilon आएगा। एप्साइलन कहने का मतलब जीरो के लगभग लगभग करीब ही आएगा।
जीरो के लगभग लगभग करीब ही आएगा। तो यहाँ पे हम लोग इसको ऐसे भी कह सकते हैं एस एन प्लस एन, मतलब यहाँ पे टू एन में से हम लोग total U one U two ऐसे करके, देखिए थोड़ा सा मैं यहाँ पे हटा दे रहा हूँ सबको, देखिए इसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो you one you to यहाँ पे ऐसे करके यू एन, फिर यू एन प्लस वन और ऐसे करके जब हम लोग आगे बढ़ते हुए जाएंगे तो यहाँ पे जो आएगा ना हमारा सबसे लास्ट में वो क्या आएगा, you to N आएगा। तो you to N में से टोटल हमारा you to N है, मतलब यहाँ से यहाँ तक है, इसमें से अगर हम लोग इस एन यानी कि यहाँ तक को घटा देंगे तो उसका जो वैल्यू आएगा वो less than equal to epsilon आएगा। तो हम लोग इसको जो वैल्यू बच रहा है वो कितना बच रहा है, U N plus one, U N plus two ऐसे करके U, U N plus N तक बच रहा है, उसका वैल्यू लेस देन एप्सिलॉन आएगा। और अगर इसका वैल्यू लेस देन एप्सिलॉन आ रहा है, मतलब लगभग लगभग जीरो के बराबर आ रहा है, तो हम लोग क्या कहेंगे कि इसका वैल्यू लगभग जीरो की तरफ टेंड कर रहा है। कब? जब एन का वैल्यू इन्फिनिटी की तरफ टेंड कर रहा है, यानी कि इसका वैल्यू क्या है, यू, देखिए एन प्लस एन को हम लोग टू एन लिखे हैं, तो इसका वैल्यू किसके बराबर है, जीरो की तरफ टेंड कर रहा है जब हमारा एन इन्फिनिटी की तरफ टेंड कर रहा है। तो हम लोग यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन से क्या लिखेंगे कि n into U two N का वैल्यू कितना टेंड कर रहा है, जीरो की तरफ टेंड कर रहा है जब हमारा एन इन्फिनिटी की तरफ टेंड कर रहा है। यानी कि यहाँ पे देखिए हम लोग यहाँ पे क्या लिख रहे हैं कि जब इसका वैल्यू जीरो की तरफ टेंड कर रहा है, जब एन इन्फिनिटी की तरफ टेंड कर रहा है, तो हम चाहे तो दोनों तरफ लिमिट लगा सकते हैं। यहाँ पे हम लिमिट लगा सकते हैं, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि limit n tend to infinity n into U N का वैल्यू जीरो आ रहा है, मतलब लिमिटिंग वैल्यू इसका जीरो आ रहा है। तो हम लोग यहाँ पे देखिए अब n into you N में हम चाहे तो कोई भी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करेंगे, अगर n into you N का वैल्यू जीरो है तो two into n into U N का वैल्यू भी जीरो होगा, टू से मल्टीप्लाई करने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसको हम लोग क्या मान रहे हैं, इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान ले रहे हैं। सो, हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे देखिए हमें क्या प्रूफ करना था, limit n tend to infinity n into U N का वैल्यू जीरो प्रूफ करना था। हम यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, मतलब क्या है कि इवन नंबर के लिए ये हमारा जीरो आ रहा है। तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं Pringsheim's theorem is true for even integer two n. Two n नाम का कोई इवन इंटीजर है तो उसके लिए ट्रू है, सच में ऐसा सेटिस्फाई कर रहा है। अब हम लोग इस वीडियो का यानी कि इस सॉरी इस प्रूफ का हम लोग दूसरा पार्ट प्रूफ करेंगे। दूसरा पार्ट में क्या करेंगे, अब हम लोग ऑड के लिए प्रूफ करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारा टू एन था ना वो टू एन प्लस वन आ जाएगा ऑड के लिए, तो यही चीज़ हमें प्रूफ करना है। चलिए सबसे पहले दूसरा जो पार्ट हम लोग प्रूफ कर रहे हैं उसमें सीरीज जो हमारा सीरीज you N है वो डाइवर्जेंट है। सीरीज हमारा यू एन क्या है, ये डाइवर्जेंट है। तो अगर सीरीज हमारा यू एन डाइवर्जेंट है सो हम लोग यहाँ पे क्या कहेंगे कि U two n plus one का जो वैल्यू आएगा वो you to N से छोटा आएगा या फिर उसके बराबर आएगा।
और अगर ये इसके बराबर आ रहा है, इसका मतलब क्या होगा कि हमारा u two n plus one into, देखिए हम लोग यहाँ पे क्या किए, सिर्फ यू यहाँ पे टू एन प्लस वन से दोनों तरफ मल्टीप्लाई किए, तो उससे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, ये तो हमारा लेस देन इक्वल टू ही रहेगा। फिर देखिए यहाँ पे हम लोग कुछ नहीं किए, सेम वैसे ही है, u two n plus one into u two n plus one और लेस देन इक्वल टू, यहाँ पे हम लोग टू एन से मल्टीप्लाई और टू एन से डिवाइड यहाँ पे कर दिए हैं, यहाँ पे नीचे डिवाइड और ऊपर मल्टीप्लाई कर दिए हैं, तो मल्टीप्लाई करने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या किए हैं, यहाँ पे आप लोग ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे हम लोग दोनों साइड में लिमिट ले चुके हैं। Limit n tend to infinity two n plus one into u two n plus one less than equal to limit n tend to infinity. यहाँ पे देखिए थोड़ा सा यहाँ पे आप लोग समझना है थोड़ा सा, यहाँ पे हम लोग क्या किए हैं, देखिए two n plus one by two n है ना, तो सबसे पहले two n by two n को हम लोग जब देखेंगे तो यहाँ पे two n by two n आ जाएगा और यहाँ पे वन बाई टू एन आ जाएगा, यही चीज़ तो हमने लिखा है, बाकी सब कुछ सेम है। फिर यहाँ पे देखिए two n by two n का वैल्यू कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, और यहाँ पे वन बाई टू एन बच जाएगा, बाकी सब कुछ सेम है, two n into u two n plus one होगा, सॉरी टू एन होगा। और यहाँ पे देखिए limit n tend to infinity है, मतलब एन का वैल्यू हमें इन्फिनिटी रखना है। जब हम यहाँ पे नीचे इन्फिनिटी रखेंगे ना तो वन बाई इन्फिनिटी जीरो हो जाएगा, यहाँ पे वन बाई इन्फिनिटी आ जाएगा। और यहाँ पे भी टू इंटू एन है, एन का वैल्यू यहाँ पे इन्फिनिटी बना देगा, तो यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं, वन प्लस जीरो आ जाएगा। और वन में अगर हम जीरो ऐड करेंगे और यहाँ पे तो वन आएगा, लेकिन जब जीरो से मल्टीप्लाई कर देंगे ना तो इसका वैल्यू जीरो आ जाएगा। यानी कि n tend to infinity limit n tend to infinity two n plus one into u two n plus one का वैल्यू किसके बराबर आ रहा है, जीरो या फिर उससे छोटा आ रहा है। यानी कि हम क्या कह सकते हैं, इसका जो वैल्यू होगा, देखिए अब जीरो से छोटा इसलिए नहीं आ सकता ना क्योंकि मोनोटोनिक डिक्रीजिंग सीक्वेंस था, मतलब घट रहा था, यानी कि क्या है, और उसमें भी दिया हुआ था कि पॉजिटिव टर्म्स का था, पॉजिटिव टर्म है तो उसका ऐड करने पर कभी भी जीरो से छोटा नहीं आ सकता है, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग क्या कहेंगे कि ये हमारा किसका, किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर होगा। तो ऊपर हम लोगों ने देखा था कि ये हमारा यहाँ पे इवन के लिए सेटिस्फाई कर रहा था, और यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये हमारा क्या चीज़ है, ऑड इंटीजर, यानी कि टू एन प्लस वन के लिए भी सेटिस्फाई कर रहा है। तो हम लोग क्या कहेंगे, so this theorem is true for both even and odd integer. ये थ्योरम हमारा इवन इंटीजर के लिए भी ट्रू है और ऑड इंटीजर के लिए भी ट्रू है, इसीलिए हम कहेंगे limit n tend to infinity n into u n का वैल्यू हमारा जीरो हो जाएगा, जो कि हमारा pringners theorem prove हो गया। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आपके लिए ला रहे हैं छोटा सा क्वेश्चन जो कि हमारा कुछ कंपैरिजन टेस्ट वगैरह और पी सीरीज टेस्ट पे होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। Thanks for watching. Video अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और बाकी मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इसका पूरा का पूरा हैंड रिटन नोट्स चाहिए Infinite series का, तो वो मेरे Telegram चैनल पे मिल जाएगा, नीचे लिंक दिया होगा। या फिर आप चाहें तो हमारे किसी दूसरे वीडियो से, अगर इसमें लिंक नहीं दिया होगा तो किसी दूसरे वीडियो से लिंक निकाल लीजिएगा। तो thanks for watching.